दिल्ली में बीते कुस दिनों में कुरोना के मामलों में तेजी आई है, यहां संक्रमर दर्द 10 फीजदी के पार पहुच गया है, इस बीज दिल्ली सरकार ने किसी भी स्तिती से निपटने का दावा किया है, दिल्ली के स्वास्त मंतरी सौरबहर दवाज ने कुरोना पुरी तरीके से तयार है, जगा-जगा एनॉस्मेंट किये जारहे हैं, और साथी साथ मास्क लगाकर अस्पिताल में जाने के लिए प्रेड्द किया जा रहा है, और वहीं दोबारा से कुरोना के नियम अपनाए जा रहे हैं, जिनके चलते हैं हमने कुरोना जैसी महमारी को मात दी थी अस्पताल में फार्मर्शी में के प्रांगर में जहां सबसे ज़्यादा भीड होती है मालग अतार अरॉंस्मेंट कर लोगों को कुरोना के प्रती जागरुक किया जा रहा है दोगश की दूरी मास्क है जरूरी इत्यादी बाते कराई जा रही है जिससे लोगों में जारुकता आए और असानी से कुरोना को मात दे सके आज बात करेंगे नगर निगम के सौमी धयानन अस्पताल के सीमो डॉक्टर गैलेबिंट त्यागी से क्या कुछ कह रहे हैं डॉक्टर गैलेबिंट त्यागी नय कुरोना के वायरिस को लेकर और क्या सावधानी बरत्नी और अस्पताल परशाशन के किस तरह से मुस्तैद है इस बारी में आईए जानते हैं सीधा उन्हीं से जो दिल्ली की अगर मैं बात करता हूं इस्तिती की तो अभी दो दिन पहले जो पॉजिटिविटी रेट था वो 14% के आसपास था वह इसलिए ऐसा था क्योंकि जांच कम हो रही है उन्हीं केसिस की जांच हम कर रहे हैं जो बिल्कुल हमें सस्पेक्टिड कोविड लग रहे है हैं या जिन में सिंटम्स आ रहे हैं क्योंकि अगर जन्रलाइज आपने जांच उस स्थर पर शुरू कर दें तो वह केसिस भी स्वभाविक वूप से ज्यादा आएंगे अभी जो कोविड के केसिस हैं उनमें एक चीज यह है कि सिवियर्टी उतनी जादा नहीं है मतलब कि ह बहुत ज़्यादा ज़र्वत नहीं पड़ रही है लेकिन हां ध्यान देने की आश्यक पतु है जिस तरह देखा जारे हैं लोगों के अंदर इस समय जो बर्तमान का समय चल रहा है इस समय में खराश और बुखार या पुरा शारिविक दर्द की समश्यां बहुत ज़्याद देखिया इस बार जो वेरियंट है क्योंकि यह एक वाइरल इंफेक्शन है वाइरस अपना प्राभूप चेंज करता रहता है तो हर वाइरस एक अलग प्रकार का इंफेक्शन करता है अब की बार जो लोगों में जादा शिकायत है वो गले खराश की बुखार की बदन दर जैसा आपने बताया इसके साथ लूज मोशन काफी सारे केसिस कोविट जो पॉजिटिव आ रहे हैं वो लूज मोशन की शिकायत लेकर आ रहे हैं और एक केस जो मैंने स्वाइन देखा उसको तो इलक्ट्रोलाइट इंबलेंस हो के सीजर तक भी आए तो थोड़ा सा वेरिय अब लगबग तीन साल हम लोगों को हो गए हैं आपको ध्यान होगा कि 22 मार्च 2020 का वो दिन था और अब तेहीस आ चुका है तो कोविट को लेके अब जन जन जागुख है बस एक ही बात ध्यान रखनी है साफधानी और साफधानी के रूप में जो यह कहते हैं न दोगज की दूरी बेसिकली वाइरस की जो एक से दूसरे में फैलने की शमता है वो डिपैंड करता है कि आप कितना निकट है छूने से सास के माध्यम से तो मास्क ना केवल कोविड के लिए बलकि वैसे भी जो वाइरस से होने वाली सास के तूर जो बीमारिया या सीजनल फ्लूज है जो काम सर्दी है उनसे भी बचाव करेगा तो आपका मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और जिन लोगों ने वैक्सिनेशन को बीच में छोड़ा था बूस्टर्स नहीं लिए थे वो अपना वैक्सीन का चक्र पूरा करें तो मुझे लगता है कि ऐसा करने से हम कंट्रोल कर सकत हैं जो इस तरीके के सस्पेक्टिड कोविड केसी हैं उनके लिए प्लस कुछ एक जो मैडिसंस जिनका हमें लगता है कि शायद अगर आउटब्रेक होता है तो उस ताम ज़रूरी होंगी वैसे वे हैं हमारे पास लेकिन फिर भी हमने उनको फर्दर और मंगाने की कवायत भ लिए भी वोस्टर्स वगेरा बना दिया हैं तो हमारी तरफ से तयारी है तो उनको वहां रखा जाएगा और वो पॉजिटिव आता है तो फिर उसको आगे शिफ्ट किया जिस तरीके सब्सक्राइब की कमी होई तो इस बार किस तरीके की विवस्ता है आप क्या साल की बात है तो मुझे नहीं लगता कि हमारे ऑक्सीजन की कमी होगी उसका कारण क्या कि हमारे एलमो प्लांट भी है पी से प्लांट भी है और उसके अलावा सबक लेते हुए हमारे पास में आज की डेट में कंसंट्रेटर सिलेंडर सब कुछ पर आप स्टोरी प्योरो के दिल्ली सर्वी डाल में की रिपोर्ट